जब जब हम जाकर बोलते हैं तो लोग का फर्स्ट प्रश्न होता है कि क्या उसमें बदबू नहीं आएगी घर में, या घर में कोई कीड़े मकोड़े आ जाएंगे। ये कंपोस्टर है और कंपोस्ट में अगर आप गीले गीला कचरा रोज़ डालेंगे और उसके साथ ये पाउडर जो मिलता है वो डालेंगे तो उसमें आपको बड़ी गंदी बदबू भी नहीं आएगी और कीड़े प्रॉब्लम का नहीं होता है। और हमारे पास 80,000 लोग ऑलरेडी कर चुके हैं हमारे प्रोडक्ट के साथ।
नमस्ते, मैं श्वेता डालमिया आप सबका स्वागत करती हूँ आज ये क्यू के नए एपिसोड पे। तो आज के एपिसोड पे हमारे साथ है Poonam Bir kasturi, जो फाउंडर है daily dump की। Poonam, welcome to the episode of Ye Kyu.
नमस्ते, thank you very much for having me Shweta. मेरे को बहुत अच्छा लग रहा है मैं इधर आज आपके साथ बात कर रही हूँ।
तो पूनम, आप हमें ये बताइए कि daily dump क्या है, हमें कॉम्पोस्टर लाइक हर घर में कॉम्पोस्टर क्यों यूज करना चाहिए और क्या कॉम्पोस्टर यूज करना बहुत ही आसान है?
तो पहली बात, क्यों कंपोस्टर use करें हर घर में? आपकी आपका कूड़े का बिन आप अगर जाकर आजमाएंगे तो sixty percent by weight, not by volume, weight से आपको पता चलेगा आपका गीला कूड़ा है। उसका उसकी मत, उसका मतलब है कि आपके छिलके, आपका अ, अ, पुरानी रोटी या थोड़ी बची हुई सब्जी या थोड़ा बचा हुआ आटा या बच्चों ने आधा खाया हुआ पिज्ज़ा, वो सब गीले कूड़े का हिस्सा बनता है। और वो अगर आप बाहर फेंकेंगे और म्यूनिसिपल ट्रक को देंगे तो क्या होता है, वो कूड़ा हर घरों के साथ जाकर एक लैंडफिल में जाकर समेत होता है और उधर मीथेन प्रोड्यूस होता है। तो मीथेन से हमारा हमार हमारी भूमि में, मेरी हिंदी इतनी अच्छी नहीं है, बट हमारा वो climate change का प्रॉब्लम हो जाता है, हीट ज़्यादा बढ़ जाता है और हमको हमारी सारी दूसरी समस्याएं का कारण हो जाता है।
कारण बन जाता है।
और इसीलिए हम बोलते हैं इतनी इतना आसान है कि आप घर में इस गीले कचरे का खाद बनाइए। सो लो अगर जब जब हम जाकर बोलते हैं तो लोग का फर्स्ट प्रश्न होता है कि क्या उसमें बदबू नहीं आएगी घर में, या घर में कोई कीड़े मकोड़े आ जाएंगे, या दूसरा कोई प्रॉब्लम हो सकता है। आ, मेरे को तो आसान है बाहर फेंकना, आप क्यों मेरे को घर में रखने को बोल रहे हैं। तो हम फिर बड़े आ, आ, प्यार से उनको समझाते हैं कि देखो ये कंपोस्टर है और कंपोस्ट में अगर आप गीले गीला कचरा रोज़ डालेंगे और उसके साथ ये पाउडर जो मिलता है वो डालेंगे तो उसमें आपको बड़ी गंदी बदबू भी नहीं आएगी और कीड़े प्रॉब्लम का नहीं होता है। और हमारे पास एट्टी थाउज़ेंड लोग ऑलरेडी कर चुके हैं हमारे प्रोडक्ट के साथ। और इतना आसान है और हमने इतने फिल्म्स यूट्यूब में डाले हैं, हमारे पास व्हाट्सएप हेल्पलाइन है। अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो जाए, आप तुरंत व्हाट्सएप में वीडियो करें, हम आपको सिखाएंगे और इतने दूसरे कस्टमर भी आपको सिखा सकते हैं। और आप ये करेंगी तो आपको इतना अच्छा लगेगा कि आप बाहर अपने पौधों भी में डाल सकते हैं। और आपके बच्चे अगर घर में हैं, उनको एक साइंस एक्सपेरिमेंट हो जाता है कि ये Soil में इतनी शक्ति है और हम जो खा रहे हैं वो वापस धरती हो, हम उसको वापस धरती में जा रहे हैं अमृत की, अमृत के तरह। अगर आप लैंडफिल में भेजेंगे वो अमृत के बजाय वो पॉइजन हो जाता है। और एक सिंपल एक्शन आपके घर से सारी आपकी सिटी को चेंज कर सकती है।
पूनम, thank you, आपने हमारे साथ ये शेयर करा। और डेफिनेटली मुझे लगता है कि बहुत घर, मतलब काफ़ी लोग तो कॉम्पोस्टर ऑलरेडी यूज़ कर रहे हैं और बहुत लोग शायद ये सुनने के बाद अपने घर में कॉम्पोस्टर लेके आएंगे। और Daily Dump के पास तो वैसे भी कॉम्पोस्टर्स की बहुत सारी वेराइटीज़ हैं, लाइक छोटे से लेकर बड़ा हर टाइप का कॉम्पोस्टर आपके पास है।
बड़ा, हम्म। तो अगर आप, आप आ, आ, हम तो बहुत प्यार से आपको दे सकते हैं, और अगर कोई श्वेता ने कोई चैलेंज किया है तो उनका प्राइज़ हो तो हम आपको प्राइज़ में कंपोस्टर मिल जाएगा आपको। <laughs>
सो, uh, गाइज, इसी के साथ मैं आपको बताना चाहूँगी कि Daily Dump और Climapreneur आपके लिए एक छोटा सा गिव अवे लेके आ रहा है जिसमें आपको कॉम्पोस्टर मिल सकता है और आप उससे अपनी Composting की जर्नी स्टार्ट कर सकते हैं। गिव अवे की सारी डिटेल्स Daily Dump और Climapreneur के Instagram पेजेस पे आपको मिल जाएंगी, जो उसके लिंक्स डिस्क्रिप्शन में हैं। तो thank you Poonam, thank you हमारे साथ इस शो पे आने के लिए। और आप जो कर रहे हैं वो जेन्युइनली बहुत ही सराहनीय है, तो जो कर रहे हैं वो करते रहिए एंड I hope बहुत सारे लोग आपके साथ जुड़ेंगे इस मुहिम में।
Thank you, thank you Shweta, नमस्ते।
Thank you, नमस्ते।